नमस्कार दर्शकों, चलिए इस वीडियो की शुरुआत कुछ पंजाबी पंक्तियों से मैं करती हूं। पंजाब का एक बहुत मशहूर गाना है जिसके बोल कुछ यूं हैं। लोको ना ये कहर गुजारो, तियां कोख दे विच ना मारो, सदा सदा मां प्यो दे कर दी शान बनांदियां, पुत्त बंडान जमीना तियां दुख बंडांदियां। इसका मतलब मैं आपको समझा देती हूं। ये गाना एक्चुअली में भ्रूण हत्या की वजह से पंजाब में बनाया गया था। भ्रूण हत्या यानी कि जैसे ही पता चलता है कि होने वाले बच्चे का लिंग जो है वो फीमेल है या वो एक कन्या पैदा होने वाली है, अक्सर लोग जो हैं कोख में ही बच्चे को मार देते थे, यानी जन्म ही नहीं देते थे। ये गाना भी कुछ यही कहता है कि ऐसा कहर मत ढाओ, लड़कियों को कोख में मत मारो, क्योंकि वो माँ-बाप के नाम को रोशन करती हैं। लड़के तो आपस में जमीन बांटते हैं माँ-बाप की, लेकिन लड़कियां जो हैं वो माँ-बाप का दुख बांटती हैं। आप सोच रहे होंगे कि आज ये इतनी सीरियस बातें मैं क्यों कर रही हूं। दोस्तों, मेरा नाम है सुगंध। सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस Hindi यूट्यूब चैनल में। मैं आपको बता दूं कि आज मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूं भारत सरकार की कुछ ऐसी स्कीमों के बारे में जो स्पेशली Girl Child के लिए बनाई गई हैं। आप खुद ही सोच सकते हैं कि सरकार लड़कियों के लिए स्कीम्स क्यों बनाएगी, क्योंकि भारत में बहुत सालों से ये मुद्दा रहा है कि लोग लड़की के पैदा होने पर रोते हैं। जी हाँ, उन्हें लगता है कि लड़कियां जो हैं वो पैसा कमाकर घर में नहीं लाती हैं, लड़कियों की शादी कराने के लिए बहुत सारा दहेज देना पड़ता है, लड़की की प्रोटेक्शन यानी कि उसकी सेफ्टी जो है उसका खास ख्याल रखना पड़ता है। इसीलिए बहुत सारे ऐसे लोग अभी भी इस देश में मौजूद हैं। जी हाँ, हम 2022 में पहुंच चुके हैं, पर हमारे देश में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी लड़की के पैदा होने पर रोते हैं। लेकिन चलिए, देश तरक्की कर रहा है, सरकार भी जो है वो विमेन राइट्स के बारे में बहुत सोच रही है, Girl Child के बारे में बहुत सोच रही है। इसीलिए आज मैं आपके लिए एक ऐसा यूट्यूब वीडियो लेके आई हूं जिसके द्वारा आपको पता चलेगा कि बेटियों के लिए भारत सरकार की कौन-कौन सी स्कीम्स हैं जो आप ले सकते हैं। भाई, एक मिडिल क्लास घर में बेटी पैदा होने पर सबसे पहला सवाल दिमाग में यही आता है कि क्या कोई ऐसी स्कीम है जो हम ले सकते हैं। लेकिन जानकारी के अभाव में बहुत से परिवार बेटी होने पर इन स्कीम का फायदा नहीं उठा पाते। इसीलिए आपको यहां भारत सरकार द्वारा दी जा रही 5 स्कीम्स के बारे में मैं बताने जा रही हूं। इन स्कीम्स का फायदा हर कोई वो व्यक्ति उठा सकता है जिसके घर में एक बेटी है या फिर जिनके घर में लक्ष्मी पैदा हुई है। क्योंकि बेटियां बहुत खास होती हैं, इसीलिए भारत सरकार ने बेटियों के लिए ये खास योजनाएं निकाली हैं। पहली योजना है सुकन्या समृद्धि योजना। ये काफी पॉपुलर है, बहुत लोग इसके बारे में जानते हैं, लेकिन आज मैं आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेल से यानी कि थोड़ा सा विस्तार से बताऊंगी।
दूसरी योजना है लाडली लक्ष्मी योजना। तीसरी योजना है सीबीएसई उड़ान स्कीम। चौथी योजना है लाडली स्कीम। और पांचवी योजना जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है माझी कन्या भाग्यश्री योजना। यहां पर मैं आपको बता दूं कि सुकन्या समृद्धि योजना और लाडली लक्ष्मी योजना केंद्रीय सरकार द्वारा चलाई जा रही है। इन दोनों योजनाओं में ही पैसे मिलते हैं, बस फर्क है कि सुकन्या समृद्धि योजना में आपको इन्वेस्ट करना होता है और लाडली में आपको कोई राशि लगाने की जरूरत नहीं है। वहीं सीबीएसई उड़ान योजना ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की छात्राओं की पढ़ाई को और बेहतर बनाने के लिए है। चलिए अब विस्तार से सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में बात करते हैं। भारत सरकार की सबसे पॉपुलर स्कीम्स में से एक है सुकन्या समृद्धि योजना। इस योजना में माता-पिता अपनी बेटी की पढ़ाई या फिर शादी के लिए पैसे जमा करते हैं। और भाई शादी या पढ़ाई ही क्यों, आपकी बेटी को जो कोई भी कार्य आगे जाकर भविष्य में करना हो आप उसके लिए ये योजना खुलवा सकते हैं। सुकन्या समृद्धि योजना को सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अप्रूव्ड किसी कमर्शियल बैंक या फिर पोस्ट ऑफिस में खुलवाया जा सकता है। आपकी बेटी की उम्र 10 साल से कम होनी चाहिए। न्यू बॉर्न बेबी से लेकर 10 साल तक की कम उम्र की बेटी का आप ये अकाउंट खुलवा सकते हैं। इसके फायदे बहुत सारे हैं। जी हां दोस्तों, अगर आप सुकन्या समृद्धि योजना में अपने पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको 80C, जी हां, इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 80C, 80C के तहत टैक्स में फायदा मिलेगा। इतना ही नहीं, मैच्योरिटी के वक्त भी पूरे पैसे ब्याज सहित सब कुछ टैक्स फ्री ही होगा। अब आप सोचिए कितने सारे फायदे हैं सुकन्या समृद्धि योजना के। एक तो आप जो हैं साल दर साल पैसे इकट्ठे करेंगे अपनी बेटी के फ्यूचर के लिए। दूसरा, आपको टैक्स बेनिफिट भी मिलेगा। चलिए अब मैं आपको बताती हूं कि आप कितना अमाउंट जमा करा सकते हैं। आप एक हजार रुपए से लेकर डेढ़ लाख रुपए के बीच में सालाना दे सकते हैं। यानी एक साल में सिर्फ आपको एक बार पैसे भरने हैं, वो हजार रुपए भी हो सकते हैं, डेढ़ लाख भी हो सकते हैं। चलिए अब रिटर्न और अवधि यानी कि ड्यूरेशन के बारे में बात करते हैं। ये एक लॉन्ग टर्म निवेश है जिसमें आप खाता खोलने के पंद्रह साल तक पैसे डालेंगे, उसके बाद ही आप जो है मैच्योरिटी राशि ले सकेंगे। साल 2021-22 में 8.50 जो है इंटरेस्ट रेट इसका चल रहा था। कुछ जरूरी बातें मैं यहां पे बता दूं।
ये मेरा आपको पर्सनल सजेशन है कि जैसे ही आपकी बेटी पैदा होती है, उसके जन्म के बाद ही आप सुकन्या समृद्धि योजना में इन्वेस्ट कर दें, ताकि जब तक वो पंद्रह साल की होगी उसके कॉलेज में पढ़ने का वक्त जो है वो आ जाएगा। जी हाँ, अक्सर हम 16-17 साल में ही ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास करके कॉलेज में जाते हैं, तो आप अगर उसे किसी भी अच्छे इंस्टीट्यूशन में पढ़ाना चाहेंगे तो उसकी फीस की आपको चिंता नहीं करनी होगी, क्योंकि आप पहले ही पंद्रह साल जो है पैसे जोड़ चुके होंगे। और यही नहीं, अगर आप बेटी के जन्म के तुरंत बाद ये योजना नहीं भी ले पाए तो जब तक आपकी बेटी दस साल की नहीं हो जाती तब तक आप ये योजना ले सकते हैं। ऐसे समय में जब आप अपनी बेटी की शादी करेंगे तब ये पैसा आपके काम आ सकता है। और इतना ही नहीं, अक्सर माँ-बाप जो हैं वो ये सोचते हैं कि शादी पर ज्यादा पैसा खर्च करना, दहेज देना, इससे हमारी बेटी खुश रहेगी। जी नहीं, आपकी बेटी तब खुश रहेगी जब आप उसे फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनाएंगे, यानी कि अच्छे स्कूल कॉलेज में पढ़ाएंगे, उसे आत्मनिर्भर बनाएंगे। चलिए इसी के साथ अब बात करते हैं दूसरी योजना की। अगली योजना है लाडली लक्ष्मी योजना। इस स्कीम को मध्य प्रदेश सरकार ने 2007 में शुरू किया ताकि बेटियों को लेकर नकारात्मक सोच को कम किया जा सके। ये स्कीम उत्तर प्रदेश, दिल्ली, बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा और झारखंड में चल रही है। इस स्कीम को आप Ladli Lakshmi dot M P dot G O V dot in में एक एप्लीकेशन लेटर देकर खुलवा सकते हैं। इसके अलावा आप किसी आंगनवाड़ी में प्रोजेक्ट ऑफिसर की मदद से इस स्कीम का फॉर्म भर सकते हैं। इस योजना के लिए वही माता-पिता अप्लाई कर सकते हैं जो किसी तरह का टैक्स सरकार को ना दे रहे हों, यानी गरीबी रेखा के नीचे के लोग ही इस स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। दो बेटियों तक इस योजना का लाभ उठाया जा सकता है। अगर पहली बार ट्विंस बेटियां और दूसरी प्रेगनेंसी में भी तीसरी बेटी हो, इस केस में भी इस योजना का लाभ उठाया जा सकता है। इतना ही नहीं, अगर आप बेटी गोद लेते हैं तो इस केस में भी लाडली लक्ष्मी योजना का फायदा उठाया जा सकता है। अगर बेटी बीच में ही पढ़ाई छोड़ देती है या फिर 18 साल से पहले उनकी शादी करवा दी जाती है, दोनों ही मामलों में लमसम एक लाख रुपए सरकार आपको नहीं देगी। बेटी के रुपए 21 वर्ष की आयु हो जाने के बाद ही आपको मिलेंगे। लाडली लक्ष्मी योजना में कुछ इस तरह से बच्ची को पैसे उसके खाते में सरकार द्वारा डाले जाएंगे। क्लास छठी यानी सिक्स्थ में दो हजार रुपए, टू थाउजेंड रुपीज, क्लास नौवीं में चार हजार रुपए, क्लास ग्यारहवीं में छह हजार और बारहवीं में भी छह हजार। इसी के साथ बच्ची को ग्यारहवीं से बारहवीं कक्षा तक के पूरे शिक्षा वर्ष के दौरान चार हजार रुपए और मिलेंगे, वो भी हर महीने दो सौ रुपए के अनुसार।
डॉक्यूमेंट्स की अगर बात करें तो लाडली लक्ष्मी योजना के लिए अप्लाई अगर आप करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास होना चाहिए आपकी बेटी का बर्थ सर्टिफिकेट, घर का प्रूफ यानी एड्रेस प्रूफ, एप्लीकेंट की bank passbook, Aadhaar card, ration card और बेटी की फोटो। तो बस आसानी से आप इन सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ इस योजना का फायदा उठा सकते हैं। इस योजना में आपको कोई पैसे नहीं देने होते, सरकार ही पैसे देती है। अगली योजना है सीबीएसई उड़ान स्कीम, यानी कि एक ऐसी योजना जो बेटी या उसके परिवार को पैसे देना नहीं बल्कि बच्चियों की शिक्षा पर फोकस करने के लिए बनाई गई है। इसमें उन्हें मुफ्त पढ़ाई का सामान और क्लासेस दी जाती हैं ताकि लड़कियां इंजीनियरिंग और टेक्निकल कॉलेज में ज्यादा से ज्यादा मात्रा में पढ़ पाएं और अपने मौलिक अधिकारों के बारे में जान पाएं। इस स्कीम को सिर्फ वही छात्र ले सकते हैं या इस स्कीम से वही लोग जुड़ सकते हैं जो सीबीएसई बोर्ड वाले स्कूलों में पढ़ रहे हों। ये सुविधा ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की छात्राओं को ही मिलती है, वो भी फिजिक्स, केमिस्ट्री या गणित सब्जेक्ट लेने पर। इसी के साथ छात्रा के परिवार की आय सालाना छह लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसका फायदा ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के लिए फ्री बुक्स के साथ साथ वीडियो के जरिए वीकेंड क्लासेस अटेंड करने से होगा। इसी के साथ छात्रा की प्रोग्रेस पर रेगुलर निगरानी भी रखी जाती है। कितनी अच्छी स्कीम है ये, कितना बढ़ावा दे रही है लड़कियों को पढ़ाई करने का, इंजीनियरिंग करने का, इंजीनियर बन के देश का फ्यूचर संवारने के लिए। तो चलिए दर्शकों, इसी बात पे बढ़ते हैं अगली स्कीम की तरफ जो है लाडली स्कीम। ये स्कीम स्पेशली हरियाणा में चलाई गई क्योंकि हरियाणा में Girl Child की संख्या लड़कों के मुकाबले कम है, इसीलिए राज्य सरकार ने 20 अगस्त 2015 से ये स्कीम लॉन्च की। ये योजना जो है, इस स्कीम में दूसरी बेटी के जन्म पर राज्य सरकार हर साल पांच हजार रुपए की आर्थिक मदद करती है। ये पैसा माता-पिता को एक किसान विकास पत्र के जरिए दिया जाता है, यानी आपकी बेटी के जन्म से 18 साल के पूरे होने तक सरकार हर साल इस किसान विकास पत्र में पांच हजार रुपए निवेश करती है, जिसे बेटी के 18 वर्ष पूरे होने पर ब्याज सहित परिवार को दे दिया जाता है। इस योजना के लिए राज्य में मौजूद नजदीकी आंगनवाड़ी में आप जाकर संपर्क कर सकते हैं। इसके लिए पहली और दूसरी दोनों बेटियों के जन्म के प्रमाण पत्र जमा कराने होंगे, या फिर आप इनकी वेबसाइट www.wcddel.in पर जाकर भी फॉर्म जो है डाउनलोड कर सकते हैं। बड़ा आसान है इस योजना को लेना।
चलिए बढ़ते हैं अगली योजना की तरफ। अगली योजना है माझी कन्या भाग्यश्री योजना। ये योजना महाराष्ट्र सरकार द्वारा चलाई जाती है, जिससे कि वो गरीबी की रेखा से नीचे आने वाले लोग जो हैं उनकी बेटियों को आर्थिक सहायता दे सकें। माझी कन्या भाग्यश्री योजना में बच्ची के जन्म के बाद से ही मां को पांच हजार रुपए हर साल दिए जाते हैं। जब वो बच्ची पांचवी क्लास में एडमिशन ले लेती है तो ये राशि पच्चीस सौ रुपए हो जाती है। बारहवीं तक प्रति वर्ष तीन हजार और बारहवीं के बाद आगे पढ़ने के लिए एक लाख रुपए दिए जाते हैं। इसके लिए आप नजदीकी आंगनवाड़ी से संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हैं वो बेहतरीन गवर्नमेंट स्कीम्स जिनमें आप जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर जिनका फायदा आप उठा सकते हैं अगर आपके घर में एक कन्या है, एक लक्ष्मी है, यानी कि कोई ना कोई बेटी है आपकी। मैं आशा करती हूं कि आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करेंगे, उन्हें जागरूक करेंगे कि बेटी पैदा होने पर वो कौन-कौन सी गवर्नमेंट स्कीम्स का फायदा उठा सकते हैं और अपनी बेटियों को एक उज्जवल भविष्य दे सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और साथ-साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं यहां से जा रही हूं। मैं आशा करती हूं कि आप अपनी बेटी का ऐसा पालन पोषण करेंगे कि वो आत्मनिर्भर बन सकें। This is your host Sugandh Sharma signing off.